नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ राहुल जैफ, Legal Eagle चैनल में आपका स्वागत करता हूँ। नॉलेज एक ऐसी चीज है जिसकी वजह से आप केस में मजबूत होकर आगे बढ़ते हैं, इसीलिए आप ये वीडियोस के कंटेंट में आकर अपने आप को कहीं खोजने की कोशिश करते हैं और अपना एक सॉल्यूशन निकालने की कोशिश करते हैं कि आपके केस के लिए क्या रेलेवेंट हो सकता है। यही वजह है कि अक्सर कई लोग कई चैनल्स के रेगुलर व्यूअर्स हो जाते हैं क्योंकि अपडेट्स मिलती रहती हैं। दोस्तों, हम अक्सर खुद पे मेंटेनेंस क्यों लगवा बैठते हैं, आज इसी का समाधान इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं कि कई लोग ऐसे कहते हैं कि साहब मैंने तो बड़ा प्रयास किया, बहुत ज़्यादा कोशिश की, मगर हुआ क्या, मेरे सारे सबूत देने के बाद, मेरी सारी बात समझाने के बाद भी इंटरिम मेंटेनेंस बांध दिया गया। ये इंटरिम मेंटेनेंस कैसे बन जाता है, आज का वीडियो इसी बात का एक जवाब है। इसमें कमी जो रहती है वो आपकी समझ की रहती है। समझिए कैसे हो सकता है। इसीलिए हम कहते हैं नॉलेजेबल हो जाइए, अपनी नॉलेज अपग्रेड कर लीजिए, खुद को एजुकेट कर लीजिए। खुद को एजुकेट करने के लिए हमारे कोर्सेज अवेलेबल हैं जो आपको समझ देते हैं कि कानून को कैसे प्रयोग करना चाहिए, प्रैक्टिकल भी और थियोरेटिकल भी। थियरी का इंप्लीमेंटेशन प्रैक्टिकल कैसे किया जाए, ये सबसे ज़रूरी चीज़ है, क्योंकि कोर्ट की कार्रवाइयाँ अक्सर अड़चने पैदा कर देती हैं। उन अड़चनों से, उन बाधाओं से कैसे पार पाया जाए, क्योंकि कानून तो लगभग सबको ही पता होता है, नियम तो सबको पता होता है, पर जब वो प्रैक्टिस में आता है तो कैसी समस्याएं पैदा करता है, ये इस कोर्स का नतीजा है। इसी वजह से काफ़ी लोग इन कोर्सेज में अपने केसेस खत्म करके जा चुके हैं और सबसे ज़रूरी चीज़, जिनके केसेस अभी ऑनगोइंग भी हैं वो भी काफ़ी राहत ले चुके हैं। अच्छी बात है, टाइम और समय काफ़ी बचा देते हैं ये कोर्सेज। इसके अलावा अगर आपको नॉलेज की ज़रूरत है और आपको लगता है कि मैं किसी कानूनी समस्या में हूं, तो उस समस्या का समाधान करने के लिए आप इस व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करें। मैसेज के थ्रू अपॉइंटमेंट मिलेगा, फिर बात हो पाएगी। तो इंटरिम मेंटेनेंस, इंटरिम मेंटेनेंस जो होता है वो एक समस्या है, वो एक गंभीरता से लोगों के लिए एक अड़चन पैदा करती है उनके केसेस के अंदर। वो कैसे? तो सबसे पहली चीज ये है कि आपको ये नहीं पता कि आपको जवाब कैसे देना है। अमूमन एक तरीका है जवाब देने का कि सामने वाले ने जो अपनी बातें, जो पॉइंट्स बनाकर कहे हैं, वो लगभग सारे झूठ होते हैं। आप बस यही शुरू कर देते हैं, ये पॉइंट नंबर टू अस्वीकार्य है, ये असत्य है, ये माना नहीं जाएगा, इस पर मैं मानता हूं, स्वीकार करता हूं कि ऐसा है, परंतु इस तरह से नहीं था। ये जो उनके कथनों को असत्यता और सत्यता की कसौटी पर आप खरी, खरे, खरा उतरने लगते हैं, यही एक समस्या खड़ी करती है। असल में आप एंट्री मेंटेनेंस के लिए अगर अपना रिप्लाई तैयार कर रहे हैं तो ये चीज़ तो आप क्रॉस एग्जामिनेशन में भी कर सकते हैं, सत्य असत्य, स्वीकार अस्वीकार, ये जो चीज़ें हैं ये तो उस टाइम भी की जा सकती है। मुद्दा यह है कि अभी आप क्रॉस एग्जामिनेशन वाला जो आर्ग्यूमेंट है वो क्यों कर रहे हैं? जी हाँ, यहां एक समस्या है, यहां गड्ढा है, इस गड्ढे को फिल करना है। ये कैसे फिल करना है, आज कुछ पॉइंटर्स बता दो, मजबूत है, गौर से सुनिएगा, इनसे बड़ा फर्क पड़ता है। सबसे जरूरी चीज होती है असक्षम और अग्रीव्ड, जिसे प्रताड़ित कहते हैं, उस महिला को ही मिलेगा मेंटेनेंस। आपकी पत्नी ने अपनी असक्षमता जाहिर कर दी है किस तरह से, कि बस मेरे पास भरण पोषण करने के लिए कोई आय का साधन नहीं है, तो क्यों नहीं है, ये उसकी गलती है।
कारण कारण यह है असक्षम कौन है, ये एक बहुत क्लिष्ट भी हो जाता है और ये बहुत विस्तृत भी हो जाता है विषय, टिपिकल भी हो जाता है और बहुत ब्रॉड एस्पेक्ट में भी आप इसे देख सकते हैं। ये कैसे होता है, देखिए अगर आप बिल्कुल टिपिकल होना चाहें तो ये चीज बिल्कुल ऐसे है कि साहब मैं तो असक्षम हूं, मैं तो कमा नहीं सकता, बस मैंने मेरे आलस को आपके सामने डिफाइन कर दिया। ये अक्सर घरों में भी यंग लड़कों के साथ भी होता है कि वो मौज मस्ती करना चाहते हैं और घर वाले उन पर कमाने का दबाव डालते हैं। ऐसा ही कुछ आपकी वाइफ कर रही है, एजुकेटेड है, ग्रेजुएट है, तो स्किल्ड आदमी तो वो भी है जो सर पे जो है एक पराती में काफ़ी सारा जो मलबा भर के मजदूरी कर रहा है एक जगह पर, या फिर संग तराशी कर रहा है जिसने कोई एजुकेशन नहीं ली है मगर वो वहां पर बैठकर तराश रहा है मूर्तियों को और बड़ी खूबसूरत तरीके से तराश रहा है। तो जो भी काम है वो किया जा सकता है। एक चाय वाला भी तो कमा रहा है, उसने कौन सी एजुकेशन ली, तो एजुकेशन असक्षमता का क्राइटेरिया नहीं हो सकता। इस बात को जरा समझने की कोशिश कीजिए, कोर्ट्स में डिनाई कीजिए इस चीज को। आप इस चीज को इसी तरह से उठा सकते हैं कि चाय वाला कोई स्किल डेवलप हल्की सी उसने की, बस चाय की दुकान खुली चल गई। किसी सब्जी वाली ने अपनी, आज एक सब्जी वाली महिला भी तो अपने चाय और सब्जी बेच के गुजारा कर रही है। तो ये चीज है। आप इसी सब चीज को इस तरह से भी कह सकते हैं कि हम बाल मजदूरी को प्रमोट नहीं करते, पर कांच की फैक्ट्रियों में बाल मजदूरों को ही बेसिकली काम में लिया जाता है। कई और जगह भी बाल मजदूरों के तो उनकी भी तो स्किल डेवलप किया जाता है। स्किल डेवलप करने में टाइम कितना लगता है। इसी वजह से ही मेरा अगला पॉइंट आपकी इस बात की रेलेवेंसी को सेट करेगा। इसके लिए सबसे जरूरी चीज ये है कि देखिए, मैं कई बार अपनी वीडियोस में बता चुका हूं, यहां भी कह रहा हूं कि टाइम बाउंड कीजिए अपने निर्णय को, यानी निर्णय निर्धारण जो है, यानी कि वाद का निर्णय निर्धारण जो है वो ये कहिए कि अगर माननीय अदालत फिर भी मेरी वाइफ को इंतरिम मेंटेनेंस देना चाहती है तो मैं इसको दो महीने, चार महीने या छह महीने से ज्यादा नहीं भुगतूंगा। इतने टाइम में मेरा जो वाद है वो डिसाइड हो जाना चाहिए। कोर्ट इस बात पे अगर नहीं मानती है तो उसके बाद आप क्लियर कह सकते हैं कि मैंने तो पहले कहा था कि इसके अंदर हो जाना चाहिए। अब इसका रीजन क्या है, देखिए 125 बंधा हुआ है सीमाओं में 60 दिन की, आपका डीवी के अंदर भी मेंटेनेंस जो इंटरिम है वो बंधा हुआ है सीमा में 60 दिन की, और इस टाइम तक जो है इंटरिम मेंटेनेंस के साथ साथ मेंटेनेंस के देने का कारण भी सेट हो जाना चाहिए। समझ रहे हैं, 60 दिन के अंदर अंदर इंटरिम मेंटेनेंस डिसाइड हो गया, हो गया, कोई बात नहीं, मगर इस वाद का निर्धारण भी होना चाहिए। निर्धारण मतलब यानी ये नहीं कि मैं सालों इसको भुगतूंगा, दो साल, पांच साल, दस साल, पंद्रह साल, ये तो कोर्ट की लापरवाही है ना, तो तब तक मैं मेंटेनेंस क्यों दूंगा। मेरा मेंटेनेंस देने का क्राइटेरिया यह है। अगर उसके बाद भी कोर्ट खींचती है तो ये फिर कोर्ट की गलती है, कोर्ट ने निर्धारित नहीं किया। मैं तो चाहता था निर्धारित करें उस टाइम पर, उस समय पर मैं हमेशा उपस्थित रहूंगा। अगर मेरी पत्नी उस टाइम पे, उस समय पर उपस्थित नहीं थी तो वाद एक तरफा निर्धारित कर दिया जाए, ये भी कंडीशन लिख सकते हैं। अब आप कहेंगे ये तो दादागिरी हो गई साहब, तो यही आपकी कमी है सर, यही आपकी कमी है कि दादागिरी ही तो नहीं कर रहे हैं आप, इसलिए आपके साथ दादागिरी हो रही है। वो छह महीने की अगर आप डिमांड नहीं कर रहे तो छह साल आपके लगने ही लगने, आठ साल आपके लगने ही लगने। फिर मैं क्या कर सकता हूं, कमेंट सेक्शन में आकर ये कहेंगे सर सब कुछ दिखाया, सारे डॉक्यूमेंट दिखाए, फिर भी इंटरिम मेंटेनेंस बांध दीजिए। तो फिर भाई साहब इस पे करिए ना। और अगर आपका केस चल भी रहा है और काफी पुराना हो चुका है, इंटरिम मेंटेनेंस डिसाइड हो चुका है, तो आप कंडीशन डाल दीजिए कोर्ट के अंदर कि पैक कीजिए, मेरा वाद निर्धारित कर दीजिए, डेट पे डेट, डेट पे डेट क्या चल रही है। ये तो आपकी चॉइस से चल रही है, आप विरोध नहीं कर रहे ना। दूसरी चीज है, जब भी अपने केस को डिसाइड कराना है तो खर्चों की लिस्ट आगे कर दीजिए, क्योंकि आप अगर अपने खर्चों की लिस्ट आगे नहीं कर रहे हैं तो आपकी ग्रॉस इनकम, यानी कि उसमें खर्चा माना ही नहीं जा रहा है, आपकी ग्रॉस इनकम के ऊपर इंटरिम मेंटेनेंस डिसाइड हो जाता है। इसीलिए कई बंधु कहते हैं पचास हजार रुपए मेरी इनकम थी, पच्चीस हजार रुपए का वाइफ को मेंटेनेंस दिला दिया, तीस हजार रुपए मेरी इनकम थी, बीस हजार रुपए का पत्नी को मेंटेनेंस दिला दिया, क्योंकि उससे पहले आपने कुछ कोर्ट को समझाया नहीं कि आप देने में सक्षम है या नहीं है। क्योंकि 125 सीआरपीसी हो या कहीं भी हो, एक सामर्थ्यवान व्यक्ति ही, यानी खुद जो अपने आप में सामर्थ्य रखता है कि वो अपने आश्रितों को पाल सके, उसकी सामर्थ्य को ध्यान में रखा जाता है। सामर्थ्य क्या है? आपकी सैलरी। अब आपकी सैलरी के अंदर से अगर नेट सैलरी जो है वही दिखाई देती है कोर्ट को, तो फिर नेट सैलरी पे चलेगा, नेट इनकम पे चलेगा। नेट इनकम क्या हुई? नेट इनकम वही जिसमें से खर्चा निकाल दिया गया। खर्चा जहां से निकल गया वहां नेट इनकम बचती है, ग्रॉस इनकम नहीं बचती है। यानी कि अगर मान लीजिए पचास हजार रुपए की सैलरी में से पैंतीस छत्तीस हजार रुपए तक, और अक्सर होते हैं इतने खर्चे होते हैं, छत्तीस चालीस हजार तक भी अगर आपका हिसाब किताब चला गया है तो फिर आप कोर्ट को दिखाइए इतना मेरे पास बचता है। अब कोर्ट आपके भरण पोषण के लिए, खर्चों के लिए जो चीज बचनी चाहिए थी उसको नहीं खा सकती, इतना तो आपके पास छोड़ना पड़ेगा। तो फिर एक मिनिमम अमाउंट जो है, एक हैंडसम अमाउंट पे ही मामला सेटल होता है जो आपको सहूलियत देता है। पर आपने पहली कंडीशन लगा रखी कि छह महीने तक इंटरिम मेंटेनेंस दूंगा, उसके बाद नहीं दूंगा अगर बाद निर्धारित हो, क्योंकि आपकी वाइफ तो क्लीन हैंडेड आई नहीं है, झूठे केस लगा के बैठी है, साबित कुछ कर नहीं पाएगी, सबूत दे नहीं पाएगी, तो आगे फाइनल मेंटेनेंस कैसे देगा कोर्ट? और अगर फाइनल मेंटेनेंस अगर छह महीने में मानकर आपकी बात अगर दे देता है कोर्ट, तो आपका ऑप्शन खुल जाता है तलाक का, क्योंकि उसके बाद अगर आपकी पत्नी आपके साथ आकर नहीं रहती है तो ये गलती उसकी है, आपकी नहीं है। क्योंकि कोर्ट में उसने कभी नहीं कहा और ना ही कोर्ट मान रहा है कि आपकी पत्नी मेंटेनेंस डिसाइड होने के बाद आपके पास नहीं आएगी, वो गई तो सिर्फ मेंटेनेंस डिसाइड करने है ना। और अगर वो कहती है मारता पीटता है तो ये तो उसको साबित करना पड़ेगा फाइनल मेंटेनेंस लेने के लिए। तो दोनों तरफ से तलवार उसके गले पे अटक गई, इधर से इधर से बचने की कोशिश करेगी तो इधर गर्दन अटकेगी। मैं किसी को काटने या मारने का एग्जाम्पल नहीं दे रहा हूं, सिर्फ एक सिंपल सा उदाहरण है समझ को पैदा करने के लिए। बच्चे का विजिटेशन, देखिए बच्चे का जो विजिटेशन है इसमें सबसे बड़ी गलती करते हैं। आपके पास पूरा राइट है, हथौड़ा मार के आप कह सकते हैं कोर्ट के सामने मेंटेनेंस नहीं दूंगा जब तक बच्चे का विजिटेशन नहीं दिलाओगे। क्लियर है, इसको शॉर्ट में समझ लीजिए, नहीं समझा रहा इसके आगे बहुत वीडियोस बना चुका हूं। मेंटेनेंस नहीं दूंगा जब तक बच्चे का विजिटेशन नहीं दूंगा, ठीक है। बच्चे का विजिटेशन जब तक कोर्ट मुझे नहीं दिला देती तब तक मैं मेंटेनेंस नहीं दूंगा, क्योंकि मेरा बच्चा तो जानता ही नहीं उसे पैसे की जरूरत है कि नहीं है, उसे प्यार की और केयर की जरूरत है। अगर माता पिता का दोनों का प्यार और केयर उसे मिलती रहे तो उसके, उसका विकास तो वैसे हो जाएगा, क्योंकि पैरामाउंट कंसिडरेशन जो है, जो भी आपके गार्जियनशिप वार्ड्स एक्ट है उनके अंदर क्लियर यही लिखा हुआ है कि पैरामाउंट कंसिडरेशन यानी कि विशेष तौर पर बच्चे के लिए जो किया गया है, सहूलियत की गई है, वो यही है कि उसे उसका वेलफेयर मिले, उसका कल्याण हो। तो बच्चे का कल्याण सिर्फ पैसा लेने में नहीं है, माता पिता के प्रेम में भी है, संबल में भी है। यहीं रोकता हूं। इसमें जो पिता है वो अपनी बात को मेरे उन वीडियोस में जाके देखिए जो स्पेशली चाइल्ड विजिटेशन और चाइल्ड कस्टडीज पे बने हुए हैं, कैसे ली जाती है।
अब सबसे जरूरी चीज यह है कि जब आपकी पत्नी अगर मेंटेनेंस लेना ही चाहती है तो आप पहले ही कंडीशन लगा दीजिए कि योग्यता अनुसार जो भी, जो मेरा सबसे शुरू में असक्षमता पे था उसी पे लाके यहां पैक करना है। ये सैंडविच प्लान है, दोनों तरफ से दबाना है। वहां असक्षमता डिसाइड करनी है और यहां कहना है कि अगर मेंटेनेंस दे ही देना है उसको तो उसकी योग्यता अनुसार उसे श्रम दान करना पड़ेगा। फ्री में तो मैं उसे कोई मेंटेनेंस नहीं दूंगा, कम से कम वो भारत यानी मेरा जो देश है उसकी विकास में कुछ तो योगदान दे। उसकी एक पढ़ी लिखी समझदार नागरिक होने के नाते वो उसके श्रम में कोई दान तो दे, उसका कहीं तो उसको आगे बढ़ने में सहयोग करे। और कौन सा ऐसा देशभक्त नहीं है जो ये नहीं कहेगा कि नहीं साहब ऐसा तो नहीं करना चाहिए। तो जज साहब भी तो देशभक्त होते हैं। बाकी बात आप समझ गए। मुद्दे की बात यह है कि इसमें एक और चीज आप डाल सकते हैं कि अगर श्रमदान करने की इच्छुक नहीं है, आपका कोई बिजनेस है, तो आप कह सकते हैं कि ठीक है इतने तक के लिए मैं ये मान लीजिए मैं मेरी पत्नी को अलिखित रूप से सैलरी दे रहा हूं। मैं नहीं कह रहा कि कोई कागज पर लिखकर वो मुझे दे या मैं उसको लिख के दूं कि वो सैलरीड पर्सन है मेरे लिए, पर अलिखित रूप से एक सैलरीड पर्सन की तरह मुझे अपनी सेवाएं प्रदान करे, एक एम्प्लॉय की तरह बिहेव करे। मैं कोर्ट में उसकी रिपोर्ट दूंगा कि महीने की महीने उसने कितने दिन काम किया, उसके श्रम के अनुसार, उसके श्रम के अनुसार उसको वेजेस मिले पर डे के हिसाब से डिसाइड कर दे। तो मुझे भी तो उसके पैसे लेने से कुछ तो योगदान मिले ना। तो मेरा घर का खाना बना रही, उसका लोड मुझे आएगा। अब मुझे घर पे खाना बनाने के लिए कोई बाई रखनी पड़ेगी या कोई कुक रखना पड़ेगा, सफाई के लिए रखना पड़ेगा, जो कि मिलजुल कर गृहस्थी चलाने की स्थिति थी। अभी तक तो उसने मुझे कहा नहीं कि वो मुझे छोड़ना चाहती, पत्नी होने के नाम पर ही तो आपसे मेंटेनेंस ले रही है। जब वो पत्नी होने के नाम पर मेंटेनेंस ले रही है तो पत्नी होने का जब वो धर्म नहीं निभा पा रही तो कोई बात नहीं, श्रम तो निभा दे। जॉब में भी है तो भी ऐसा एक ऑप्शन दे सकते हैं कि मेरे लिए कुछ प्रोडक्टिव काम कर सके तो मैं ये इसको दे सकता हूँ। ये सब चीज़ें आपको चॉइस के अकॉर्डिंग देने का राइट है, इस पर आपको कोई बाउंड नहीं कर सकता। जवाब देने का तरीका ये होता है ना कि ये सत्य है या अर्धसत्य है, स्वीकार है अस्वीकार है, ये बात मैं मानता हूँ मेरी धर्मपत्नी। अरे साहब धर्मपत्नी तो तब होगी ना जब वो आपके साथ रहेगी, अभी तो मात्र पत्नी है, बहुत बड़ा फर्क है धर्मपत्नी और पत्नी में। वो मात्र पत्नी है, वो भी कहने के लिए, और वो तब उसमें भी संसर्ग नहीं दे रही है, तो वो भी एक क्वेश्चनेबल विषय हो सकता है। इस पर भी आप बात कर सकते हैं, जिरह कर सकते हैं। आप, मैं समझता हूं कि काफी मोटा मोटे आपको समझ में आ गया, जोड़ा और भी कुछ जा सकता है। ये सब कुछ वेरी करता है आप सबके अलग अलग केसेस के हिसाब से कि कैसा आपका केस, केस का वेरिएशन है, क्या वो डिमांड कर रहा है, फिर वो सिचुएशन बताया जा सकता है। तो ये सब चीजें जो हैं ये काफी जजमेंट्स में यूज की जा सकती हैं और की जा चुकी हैं। तो ऐसा नहीं है कि ये पूर्व में नहीं हुआ, हम भी जो चीजें हैं कुछ एक्सपीरियंस से लाते हैं, कुछ हम भी जजमेंट्स को समझ के देखते हैं। आपके काम आएगा ये वीडियो, और लोगों को भी शेयर कीजिए जिससे कि वो समझें कि इंटरिम मेंटेनेंस रोका जा सकता है, रुका है, कई बार रुका है इन कंडीशंस पे हमारे आंखों के सामने। दूसरी चीज, लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा चैनल को, रेगुलर आ रहे हैं आप मेरे वीडियोस देखने या फिर पहली बार आए, और कमेंट सेक्शन में बता के जाइएगा क्या आप अपने इंटरिम मेंटेनेंस में कुछ फर्क डालने वाले हैं इस वीडियो को देखने के बाद।